Hello friends, welcome to our YouTube channel Brain4Code Learning. तो आज का जो हमारा टॉपिक है ios app development के अंदर वो है किस तरीके से हमने जब भी आप किसी TextField को एडिट करने की कोशिश करेंगे तो ज-, अ, keyboard जो है वो डिफ़ॉल्ट keyboard जो है वो आपके पास पॉपअप में जो है वो निकल के आएगा। तो आप चाहते हैं कि जो भी, अ, TextField जो है उसके पीछे हिडन है, अ, keyboard के पीछे, तो उसको आपने, अ, पूरे को पूरे व्यू को Upward में मूव करवाना है ताकि आप, अ, पर्टिकुलर जो टेक्स्ट बॉक्स जो, अ, TextField है उसको एडिट कर रहे हैं उसको प्रॉपरली देख पाएंगे क्या, क्या उसमें आप टाइपिंग कर रहे हैं। तो चलिए यहाँ पे मेरे पास एक लाइव रनिंग एग्जांपल है सिमुलेटर के अंदर। पहले मैं आपको इसकी वर्किंग बता देता हूँ, फिर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप बड़े ही ईजी और सिंपल वे के साथ इस तरीके की जो एग्जांपल्स हैं वो अपने iOS devices के लिए Xcode के अंदर जो है वो आप डेवलप कर सकते हैं स्विफ्ट की हेल्प के साथ। तो चलिए देखते हैं क्या है हमारी आज की एग्जांपल। तो यहाँ पे अब हमने एक, अ, एप्लीकेशन के अंदर लॉगिन की जो एग्जांपल है वो डेवलप की है। तो जैसे ही मैं, अ, यूज़र नेम वाले TextField के अंदर क्लिक करता हूँ तो आप देख पा रहे हैं यहाँ से मैं पहले अपना जो keyboard है वो अनेबल कर लेता हूँ, क्योंकि, अ, फिजिकल डिवाइस में तो ये अपने आप ही विजिबल होगा, मगर अगर आपका सिमुलेटर के अंदर ये डिस्प्ले ना हो तो आप keyboard के थ्रू इस तरीके से टॉगल कर सकते हैं इसको। तो चलिए यहाँ पे मैं यूज़र नेम लिख देता हूँ हरिति। तो आप देख पा रहे हैं क्योंकि मेरा जो ये वाला, अ, TextField है ये प्रॉपरली विजिबल है, अ, मेरे keyboard के लेआउट ने इसको कवर अप नहीं किया, इसलिए मेरा जो व्यू है वो Upward की ओर जो है वो मूव नहीं हुआ। और जैसे मैं रिटर्न के ऊपर क्लिक करता हूँ और अब मैं जैसे ही पासवर्ड के ऊपर क्लिक करता हूँ तो आप देख पा रहे हैं मेरा जो, अ, व्यू है वो Upward की तरफ मूव हो चुका है, ताकि मैं देख पाऊँ कि पासवर्ड के अंदर मैं क्या लिखने की कोशिश कर रहा हूँ। तो चलिए जैसे ही मैं इस तरीके से यहाँ पे लिखूँगा, अभी तो मैंने जो, अ, TextField है इसको स्टार स्टार की फॉर्म में कन्वर्ट नहीं किया, तो डायरेक्टली जस्ट, अ, वैसे ही मैं आपको दिखा रहा हूँ कि आप जैसे ही एंटर, अ, रिटर्न के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप देख पा रहे हैं आपका जो, अ, मूवमेंट है व्यू की वो फिर से, अ, अपनी पोजीशन पे आ चुकी है। तो अगर मैं यूज़र नेम पे क्लिक करता हूं तो आप देख पा रहे हैं अब मूवमेंट कोई नहीं है, क्योंकि जो मेरा TextField है वो पहले से ही विजिबल है, वो keyboard के लेआउट के पीछे जो है वो, अ, हिडन नहीं हुआ। और जैसे ही मैं पासवर्ड के ऊपर क्लिक करता हूं, क्योंकि ये मेरा जो TextField था ये हिडन हो सकता था keyboard के पीछे अगर मैंने कोडिंग ना की होती, तो यही कोडिंग हमने की, अ, सीखनी है कि किस तरीके से आप व्यू को Upward की तरफ मूव करवा सकते हैं ताकि आपका जो TextField है जो आप एडिट करने की कोशिश कर रहे हैं वो प्रॉपरली विजिबल हो पाए keyboard के साथ। तो चलिए ये थी हमारी आज की एग्जांपल। अगर मैं आपको थोड़ा सा थ्योरेटिकल व्यू इसका बताऊं तो आप देख पाएंगे कि आपको इस एग्जांपल को डेवलप करने के लिए एक तो NotificationCenter के बारे में पता होना चाहिए, एक आपके पास UIResponder के बारे में पता होना चाहिए और एक एनएस डिक्शनरी किस तरीके से काम करती है वो आपको पता होना चाहिए। तो NotificationCenter का तो आपको पता ही है, जब भी आपने अपना डेटा जो है वो ब्रॉडकास्ट करना हो किसी एक पार्ट से किसी दूसरी पार्ट की तरफ तो आपको NotificationCenter की हेल्प लेनी ही पड़ेगी। इसके अंदर एक ऑब्जर्वेशन पैटर्न है जो काफ़ी यूज़फुल होता है, हम उसको आ, आ, एक ऑब्जर्वेशन पे लगा सकते हैं। जब भी हमारे पास पर्टिकुलर टाइप की जो नोटिफिकेशन वो आएगी तब Observer हमारा जो है वो हमको नोटिफाई करेगा, हमारे कोड को जो है वो एग्जीक्यूट करवाएगा। तो UIResponder भी काफ़ी अच्छी एक इंटरफेस है जिसकी हेल्प के साथ हम हैंडल कर सकते हैं इवेंट्स को। जैसे हमारा यहाँ पे क्लिक करने पे ये keyboard जो है वो शो हुआ है, तो ये भी एक तरह का UIResponder का ही काम है जो हमारे व्यू को बताता है कि जो keyboard है वो यहाँ पे शो हो रहा है और कब आपका जो keyboard है वो हिडन हुआ है। तो इस तरीके से आप UIResponder के बारे में और भी रिसर्च कर सकते हैं इंटरनेट के ऊपर। और NS dictionary basically particular key के अकॉर्डिंगली हम डिक्शनरी से जो वैल्यू फेच करेंगे तो उसकी हेल्प के साथ ही हम जो है NS dictionary को भी यूज़ करेंगे ताकि हम UIResponder के अंदर जो keyboard frame and user info की है, यूज़र इन्फो डिक्शनरी की हेल्प के साथ जो है इसको उसका जो डेटा है, keyboard का जो साइज़ है, फ्रेम फ्रेम लेआउट है, वो हम पता कर पाएँ। तो जैसे जैसे आप प्रैक्टिकली इस एग्जाम्पल को देखेंगे तो आप समझ पाएंगे कि कितना इजी है ये वाला एग्जाम्पल और किस तरीके से आपने प्रॉपरली इसको जो है वो डेवलप करना है। तो चलिए अब मैं आपको प्रैक्टिकली बताता हूँ ये वाली एग्जांपल आपने कैसे डेवलप करनी है। सबसे पहले मैं ये वाला प्रोजेक्ट जो है पूरा क्लोज कर देता हूँ, एक नए प्रोजेक्ट के साथ शुरुआत करेंगे। तो फ्रेंड्स Students, अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के ऊपर हम डेली प्रोग्रामिंग के रिलेटेड जो वीडियो ट्यूटोरियल्स हैं वो अपलोड करते रहते हैं, जिससे आपको प्रोग्रामिंग सीखने और समझने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। और साथ में अगर कहीं पे भी आपको कोई दिक्कत, कोई परेशानी आती है तो आप हमारे साथ कंसल्ट कर सकते हैं, यूट्यूब पे कमेंट कर सकते हैं, हमें ईमेल भेज तक भेज सकते हैं ताकि हम उसका जो सोल्यूशन है वो आप तक जल्द से जल्द पहुंचा पाएँ। तो चलिए नया प्रोजेक्ट यहाँ से शुरू करते हैं। प्रोजेक्ट अब आपने सिंगल व्यू ऐप को डेवलप करना है और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ move move TextField up with keyboard shown. चलिए अब हमने इसको नेक्स्ट करना है। बाकी सेटिंग्स आपने डिफ़ॉल्ट रहने देनी है। जो लैंग्वेज हम यूज़ कर रहे हैं कोडिंग के लिए, डेवलपमेंट के लिए, वो है स्विफ्ट। अब मैं इसको नेक्स्ट करता हूँ। अब आपने कहीं पे भी एक फोल्डर क्रिएट करना है ताकि सारा सोर्स कोड जो है वो उस फोल्डर के अंदर सेव हो पाए। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ move text field with view upward with keyboard. और चलिए इसको क्रिएट कर देते हैं इस फोल्डर को, और इस पूरे प्रोजेक्ट को इस फोल्डर के अंदर मैं जो है वो क्रिएट कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स Students, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मेरा जो प्रोजेक्ट है वो क्रिएट हो चुका है। अगर मैं आपको बिल्ड सेटिंग्स के अंदर दिखाऊं तो आप देख पाएंगे कि यहाँ पे मेरा जो वर्जन है स्विफ्ट का वो है swift 5, और जो मेरे पास XCode का वर्जन है वो है 10.2.1, और जो मेरे पास लैपटॉप है ये है मैकबुक एयर। तो चलिए सबसे पहले मेन डॉट स्टोरी बोर्ड के अंदर जाना है आपने, और अपना जो ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है वो सबसे पहले आपने डेवलप करना है। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने एक इमेज व्यू को डिस्प्ले करवाना है, तो उसके लिए असेस फोल्डर के अंदर मेरे पास यहाँ पे इमेज होनी चाहिए। तो मैं आपको बता दूं कि इंटरनेट से मैंने पहले से ही इमेज जो है लॉगिन डॉट जे पी जी इस तरीके की जो आ, इमेज फाइल है वो मैंने पहले से डाउनलोड करके रखी हुई है। तो चलिए मेन डॉट स्टोरी बोर्ड में चलते हैं और यहाँ पे जो है इमेज व्यू को जो है लाइब्रेरी के थ्रू सर्च करने के बाद यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं। तो मेरी जो इमेज व्यू है वो यहाँ पे आ चुका है। अब मैं इसको जो है थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देता हूँ इसका साइज़, ताकि प्रॉपरली ये ऑक्यूपाई कर पाए हमारी स्क्रीन। और चलिए इमेज को यहाँ पे सेट करके देख लेते हैं, लॉगिन इमेज, और इसको एस्पेक्ट जो है फिल कर देते हैं। तो फ्रेंड्स Students, यहाँ पे इमेज जो है वो मेरी आ चुकी है। अब इसके जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो सेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं आ, इसकी जो हाइट है आ, वो भी सेट कर देता हूँ और विड्थ भी सेट कर देता हूँ। चलिए ऐड एज ए कंस्ट्रेंट कर देते हैं। तो फ्रेंड्स Students, यहाँ पे कंस्ट्रेंट्स जो है वो ऐड हो चुके हैं। अब मैं यहाँ पे एक लेबल ऐड करूँगा। तो चलिए लेबल यहाँ पे ऐड कर लेते हैं, सेंटर में रखते हैं इसको। मैं थोड़ी सी विड्थ जो है वो इसकी इंक्रीज़ कर देता हूँ। तो इसको भी मैं जो है इंक्रीज़ कर देता हूँ और यहाँ पे लिखते हैं यूज़र नेम, यहाँ पे लॉगिन स्क्रीन लिख देते हैं, लॉगिन एरिया। तो चलिए लॉगिन एरिया यहाँ पे आ चुका है। अब मैं इसकी जो कंस्ट्रेंट्स हैं इस लेबल के वो भी सेट कर देता हूँ यहाँ से। और अब हमने यहाँ पे जो है एक लेबल और यूज़ करना है ताकि हम यहाँ पे यूज़र नेम जो है वो यहाँ पे प्रिंट करवा पाएँ। तो चलिए यहाँ पे मैं लिख देता हूँ यूज़र नेम।
और इसके भी जो कंस्ट्रेंट है, आप चाहें तो इसका जो फॉन्ट है वो इंक्रीज़ कर सकते हैं। चलिए फॉन्ट मैंने इंक्रीज़ कर दी है। अब मैं इसके पैरेलल जो है एक TextField जो है वो ले लेता हूँ। तो चलिए यहाँ पे TextField को ले लेते हैं और यहाँ पे इसको सेट कर देते हैं। और अब मैं इन दोनों यूआई एलिमेंट्स को सिलेक्ट करके कमांड डी से इसको जो है इसकी कॉपी क्रिएट कर लेता हूँ। तो चलिए कॉपी भी मेरे पास क्रिएट हो चुकी है और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ पासवर्ड। तो अगर आप यहाँ पे जो पासवर्ड प्रोटेक्टेड फील्ड बनाना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो यहाँ से आ, मैं आपको बता देता हूँ किस तरीके से आपने आ, जो पासवर्ड फील्ड है वो क्रिएट करना है। तो आ, यहाँ पे सिक्योर टेक्स्ट एंट्री कर दें आप, इस चेक बॉक्स को जो है मार्क कर दें, इससे आपका जो कंटेंट है वो विजिबल नहीं होगा, वो डॉट डॉट की फॉर्म में आएगा। तो अब मैं इस पूरे को सिलेक्ट करता हूँ इस तरीके से और यहाँ पे जो ऐड मिसिंग कंस्ट्रेंट्स हैं वो ऐड कर देते हैं। तो मिसिंग कंस्ट्रेंट्स जो है वो हमारे आ चुके हैं। अब हमने यहाँ पे एक बटन क्रिएट करना है। तो बटन को मैं यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ अपने स्टोरी बोर्ड के ऊपर और इसके अंदर हमने अब लिखना है लॉगिन। तो चलिए मैं इसके अंदर लॉगिन लिख देता हूँ। आप चाहें तो इसका जो फॉन्ट है वो इंक्रीज़ कर सकते हैं यहाँ से और इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो भी आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। तो चलिए मैं बैकग्राउंड येलो कर देता हूँ इसका। तो इसका भी जो कंस्ट्रेंट्स है वो आप यहाँ से सेट कर दें। तो अब हमारा ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस जो है वो बन चुका है और अगर मैं आपको यहाँ पे एक बार इसको रन करके दिखा देता हूँ ताकि आप देख पाएंगे किस तरीके से हमारे जो TextField है विदाउट कोडिंग जो है वो हिडन हो जाते हैं हमारे कीबोर्ड के बैकग्राउंड पे। तो चलिए ये एग्जांपल जो है वो हमारी रन होने दीजिए। और अब मैं जैसे ही यूज़र नेम के ऊपर क्लिक करता हूँ तो आप देख पा रहे हैं ये तो हमारा कीबोर्ड जो है वो यहाँ पे आ, जो TextField है वो कीबोर्ड के पीछे हिडन नहीं है। तो मैं जैसे रिटर्न करूँगा, क्योंकि कोडिंग नहीं की इसलिए रिटर्न वाला भी जो बटन है वो यहाँ पे वर्क नहीं करेगा। और दोबारा से इसको मैं स्टॉप करके रन करता हूँ। तो अब देखेंगे कि प्रॉब्लम किस तरीके से फेस करेंगे आप। तो जैसे ही आप पासवर्ड वाले TextField को एडिट करने की कोशिश करेंगे तो आप देख पा रहे हैं मेरा जो TextField है वो हिडन हो चुका है कीबोर्ड के पीछे। तो इस तरीके से हमने कोडिंग के थ्रू इस व्यू को मूव करवाना है अपवर्ड की तरफ ताकि हम जो हमारा पासवर्ड वाला TextField है उसको देख पाएँ। तो इसको मैं स्टॉप कर देता हूँ। सबसे पहले जो है इन दोनों के जो आईबी आउटलेट्स हैं वो क्रिएट करेंगे। तो मैं असिस्टेंट एडिटर के अंदर चलता हूँ और बाकी विंडोज़ को मैं हाइड कर देता हूँ यहाँ पे। अब अपने व्यू कंट्रोलर के अंदर जो है इस इन दोनों TextField का जो कंट्रोल की को प्रेस करते हुए जो आ, आईबी आउटलेट है वो क्रिएट करना है। तो मैं यहाँ पे आईबी आउटलेट का जो नेम है वो रख देता हूँ यूज़र नेम TextField, और इसको कनेक्ट कर देते हैं। और इसी तरीके से इसको भी ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं यहाँ पे, और इसका जो नेम है वो रख देते हैं पासवर्ड TextField. तो चलिए इसको भी कनेक्ट कर देते हैं। तो फ्रेंड्स Students दोनों के आईबी आउटलेट्स जो हैं वो बन चुके हैं। मैं स्टैंडर्ड एडिटर के अंदर चलता हूँ। अब मैं व्यू कंट्रोलर क्लास के अंदर चलता हूँ, बाकी विंडोज़ को हाइड कर देते हैं। अब मैं जो है वो कोडिंग करूँगा। तो कोडिंग किस तरीके से करनी है, सबसे पहले आपने यहाँ पे आ, आ, सबसे पहला काम जो होगा, आपने यहाँ पे एक्सटेंशन को यूज़ करते हुए डेलीगेट्स को यूज़ करना है ताकि हम जो रिटर्न की है उसको भी इनेबल कर पाएँ। जैसे ही रिटर्न के ऊपर यूज़र क्लिक करेगा, प्रेस करेगा उसको, तो आपका जो कीबोर्ड है वो हाइड होना चाहिए। तो यहाँ पे मैं एक्सटेंशन एक ले लेता हूँ। कोडिंग जो है वो हम बाद में करेंगे, पहले एक्सटेंशन यहाँ पे स्पेसिफाई कर देते हैं व्यू कंट्रोलर, और यहाँ पे जो हमने डेलीगेट यूज़ करना है वो करना है यूआई TextField, और यहाँ पे डेलीगेट। तो चलिए इन इन डेलीगेट्स के अंदर आपको जो कोडिंग है वो करनी पड़ेगी। तो कोडिंग करने से पहले यहाँ पे मैं बाकी आपको बता देता हूँ क्या आपने यहाँ पे करना है। तो आपको ये भी डिटेक्ट करना पड़ेगा कि आप कौन सा TextField जो है वो एडिट कर रहे हैं एट ए टाइम। तो उसके लिए यहाँ पे एक एक्टिव TextField नाम का वेरिएबल ले लेते हैं ताकि उसके अंदर हम एक्टिव जो TextField है उसकी जो रेफरेंस है वो डाल पाएँ। तो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ यूआई TextField और इसको भी जो है यहाँ पे डिक्लेयर कर देते हैं। अब हमने इन दोनों TextField को जो है वो यहाँ पे डेलीगेट जो है वो सेल्फ के साथ सेट करना है। तो यहाँ पे मैं सेट कर देता हूँ, क्योंकि हमने खुद से यहाँ पे जो एक्सटेंशन है वो यूज़ की है, इसलिए हम यहाँ पे डायरेक्टली लिखेंगे डॉट डेलीगेट जो है सेल्फ, और यहाँ पे पासवर्ड डॉट डेलीगेट इसको भी हम कर देते हैं सेल्फ। तो चलिए ये भी सेटिंग जो है हमारी हो चुकी है। अब हमने जो है व्यू डिड लोड के अंदर ही नोटिफिकेशन को आइडेंटिफाई करना है कि कब आपका कीबोर्ड जो है वो शो होता है और कब आपका जो कीबोर्ड है वो हिडन होता है। तो उसके लिए यहाँ पे NotificationCenter की हेल्प के साथ जो है नोटिफिकेशन Observer जो है वो यूज़ करेंगे। NotificationCenter is equal to notification center dot default dot default center, यहाँ पे डिफ़ॉल्ट ही रहने देते हैं। अब हमने सेंटर पे ऐड Observer करेंगे, ऐड Observer, और यहाँ पे जो सिलेक्टर है यहाँ पे पहला जो मेथड है वो यूज़ करेंगे। Observer जो होगा वो होगा सेल्फ। सिलेक्टर के अंदर यहाँ पे सिलेक्टर मेथड जो है वो डिक्लेयर करेंगे। तो आप जो सिलेक्टर मेथड का नेम जो है वो कोई भी दे सकते हैं और इसको आपने पास करना है नोटिफिकेशन तो चलिए अब आप यहाँ पे जो नेम है उसके अंदर आपने UIResponder use करना है, रिस्पॉन्डर डॉट और keyboard will show, और इस तरीके का नोटिफिकेशन जो है वो अटैच करना है इस Observer के साथ। और यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट है वो हम यूज़ करेंगे नील। तो चलिए पहला Observer जो है वो यहाँ पे अटैच हो चुका है। अब हमने जब आपका keyboard हाइड हो तब भी आपको जो है उसके साथ जो है एक Observer जो है वो अटैच करना होगा। तो यहाँ पे सेंटर ऐड Observer, यहाँ पे Observer सेल्फ। अब आपने उसी तरीके से सेलेक्टर मेथड यहाँ पे अटैच करना है। तो मैं अब जो मेथड का नेम है वो यहाँ पे दे देता हूँ हिडन, और इसको भी नोटिफिकेशन जो है वो आपने ऑब्जेक्ट जो है वो पास करना है ताकि उसकी रेफरेंस के साथ हम अदर पर्पसेस के लिए उसको यूज़ कर पाएँ। अब आपने यहाँ पे UIResponder के थ्रू जो keyboard will hide इस तरीके का नोटिफिकेशन है वो अटैच करना है और ऑब्जेक्ट जो है वो यहाँ पे नील करना है। तो चलिए यहाँ पे दोनों ही Observer जो है वो हमारे अटैच हो चुके हैं। तो अब हमने जो यहाँ पे सेलेक्टर मेथड जो यहाँ पे डिक्लेयर किए हैं इन दोनों की कोडिंग जो है हमने करनी है। तो कोडिंग किस तरीके से करनी है तो उसके लिए यहाँ पे इसको पहले कॉपी कर लेते हैं यहाँ पे। और अब हमने यहाँ पे जो है जो हमारे सेलेक्टर मेथड है उनको यहाँ पे डिफाइन करना है। तो यहाँ पे मैं जो है नेम पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे नोटिफिकेशन। तो चलिए इसके अंदर कोडिंग करनी पड़ेगी, एक कोडिंग यहाँ पे करनी पड़ेगी और दूसरी कोडिंग जो है उसके लिए मैं यहाँ पे इसको कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे इसको जो है वो पेस्ट कर देता हूँ। और यहाँ पे भी जो चलिए यहाँ पे भी नोटिफिकेशन लगा देते हैं। तो दोनों की कोडिंग जो है वो अब हमने यहाँ पे इसके अंदर करनी है। तो जब आपका keyboard शो हो तब आपने क्या करना है, उसकी कोडिंग बड़ी ही सिंपल है। सबसे पहले आपने इन्फो एक वेरिएबल लेना है, किस टाइप का होगा, एन एस डिक्शनरी टाइप का होगा, और आएगा इसकी डेटा कहाँ से आएगा, वो आएगा नोटिफिकेशन जो आपका ये वाला ऑब्जेक्ट है जो रेफरेंस के लिए यहाँ पे पास हुआ है, इसके थ्रू जो यूज़र इन्फो है उसको फेच करेंगे और उसको as a N S dictionary में कन्वर्ट करेंगे। अब हमने क्योंकि keyboard का जो साइज़ है वो पता करना है कितने साइज़ का है keyboard, तो उसके लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, इन्फो के थ्रू जो है आ, उसकी इन्फो जो हमारी एरे है या एन एस डिक्शनरी है उसके थ्रू हम जो है वैल्यू को पता करेंगे कौन सी UIResponder की keyboard Keyboard frame begin user info, और इस तरीके की हमने इसको फेच करना है। आप एंड भी कर सकते हैं, तो चलिए यहाँ पे एंड ले लेते हैं ताकि कीबोर्ड पूरा जब शो हो उसके बाद ही आपके पास यहाँ पे जो वैल्यू है वो फेच हो पाए। तो इसको मैं एज ए कन्वर्ट कर देता हूँ एन एस वैल्यू, और इसको हम इसके थ्रू हम जो है रेक्ट वैल्यू जो है सी जी रेक्ट वैल्यू जो है प्रॉपरली फ्रेम की जो डायमेंशन है वो यहाँ पे फेच कर पाएँ। अब हमने कीबोर्ड की जो वाई वैल्यू है वो फेच करनी है, तो उसकी यहाँ पे इस तरीके से हम फेच करेंगे। पहले पूरे व्यू के फ्रेम की हाइट जो है वो फेच करेंगे, उसमें से जो कीबोर्ड की हाइट है वो हमने माइनस करनी है, जिससे आपको कीबोर्ड की वाई पोजीशन जो है वो पता लग पाएगी। तो यहाँ पे मैं हाइट जो है इस तरीके से दे देता हूँ। अब हमने जो TextField की जो जिसको हम एडिट कर रहे हैं उसकी वाई पता करनी है, वाई वैल्यू क्या है। तो उसके लिए हम यहाँ पे एक वेरिएबल लेंगे editing TextField वाई, और एक्टिव TextField जो है हमारा उसके थ्रू जो वैल्यू है वो फेच करेंगे। तो एक्टिव TextField की यहाँ पे जो जो भी हम TextField को एडिट कर रहे हैं उसको यहाँ पे उसकी सीजी जो मिन वाई वैल्यू है वो पता करेंगे। वो किस तरीके से करेंगे, यहाँ पे कन्वर्ट वाला मेथड यूज़ करेंगे, यहाँ पे पास करेंगे active TextField dot bounds. तो इसके बारे में और भी नॉलेज आप गेन कर सकते हैं, बड़ा ही इजी है। आप इंटरनेट से इसके बारे में जो थ्योरेटिकल जो इन्फॉर्मेशन है वो पता कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं जो मिन वाई है वो इसकी जो है वो पता करता हूँ, यहाँ पे लगा देता हूँ मिन वाई एक्ट, यहाँ पे कन्वर्ट कर देते हैं इसको। चलिए यहाँ पे इसको एक बार सेव करते हैं और देखते हैं क्या ये बता रहा है यहाँ पे। आ, इसको मैं थोड़ा सा अटैच कर देता हूँ मिन वाई के साथ। तो चलिए अब जो है हमने करना क्या है, if self dot view dot frame. कहने का मतलब अगर आपके पास पहले से आपने फ्रेम को और मूव करवा दिया है Upward की तरफ, तो अब हम यहाँ पे उसी को डिटेक्ट करेंगे क्या हमने पहले से ही उसको मूव करवाया है Upward. अगर पहले से ही मूव करवाया है अब हम और मूव नहीं करवाएंगे। तो उसके लिए हम करेंगे क्या, उसके लिए हम यहाँ पे जो है कन्वर्टिबल टू बूलियन, तो इसको देख लेते हैं क्या ये मैसेज डिस्प्ले करवा रहा है यहाँ पे। तो इसके अंदर अब हमने कोडिंग करनी है, तो कोडिंग बड़ी ही इजी है। इस तरीके से मैं आपको बता देता हूँ। एडिटिंग वाई को देखना है क्या उसकी वैल्यू कीबोर्ड की जो वाई है उसके साथ हम पैडिंग अटैच कर देते हैं, ट्वेंटी पैडिंग अटैच कर देते हैं, क्या वो उससे ज़्यादा है। कहने का मतलब editing TextField यहाँ पे लगाना है हमने।
editing TextField Y, क्या उससे ज़्यादा है? अगर तो उससे ज़्यादा है तो हम जो है व्यू को जो है वो मूव करवाएंगे। यहाँ पे जो है यू आई व्यू एनिमेट करेंगे उसको, और यहाँ पे अब हमने डिले वाला जो मेथड है वो यूज़ करना है, तो उसके लिए U I view dot animate. चलिए यहाँ पे एनिमेट करते हैं इसको, और अब आपने यहाँ पे विद ड्यूरेशन लिखना है। तो चलिए ये वाला आपने जो मेथड है वो यूज़ करना है। इसमें भी थोड़ी सी प्रॉब्लम है, विद स्प्रिंग आ रहा है, तो एक बार फिर से मैं देख लेता हूँ। हम्म, बिल्कुल अब ठीक है। विद ड्यूरेशन आपने डालनी है यहाँ पे 0.25, और अब आपने ऑप्शन डिले कितना करना है 0.0। ऑप्शन के अंदर आपने लिखना है U I view dot animation option, कौन सी ऑप्शन, कर्व इरेज इन, और इस तरीके से अब आपने एनिमेशन पे एंटर क्लिक करना है और यहाँ पे आपने कोडिंग जो है वो करनी है। तो यहाँ पे मैं कोडिंग लिख देता हूँ self dot view dot frame is equal to C G rect, और अब आपने यहाँ पे जो है एक्स की जो वैल्यू है वो ज़ीरो करनी है, वाई की वैल्यू कहाँ से आएगी उसके लिए हम यहाँ पे view dot frame dot origin dot Y को माइनस करेंगे। उसमें से कौन सी वैल्यू को माइनस करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। एडिटिंग वाई जो हमारा TextField का जो वाई है उसमें से भी हमने माइनस करना है। Keyboard का जो वाई है माइनस, आप यहाँ पे पैडिंग 20 की दे सकते हैं। विड्थ में आपने देना है self dot view dot bound dot width, और अब आपने हाइट के अंदर क्या देना है self dot view dot bound dot height. तो इस तरीके से आपकी कोडिंग है। और अब आपने कंप्लीशन के अंदर जो है वो नील देना है, क्लाउज़र आपका यहाँ पे बंद हो जाएगा। तो चलिए पहली कोडिंग हमने कर दी है। हमने जो व्यू है उसको Upward करना है, कितना मूवमेंट उसकी लेनी है Upward की तरफ, वो हम टोटल जो वाई है हमारा टोटल व्यू का जो हाइट है उसमें से हम माइनस करेंगे एडिटिंग वाला वाई माइनस कीबोर्ड वाला वाई माइनस जो है हमारी पैडिंग है वो। तो अब ये जो कीबोर्ड है ये शो करवाने के बाद जो है ये कोडिंग एग्जीक्यूट होगी। अब आपने वो भी कोडिंग लिखनी है जो आपके जब कीबोर्ड हाइड होगा तब आपकी एग्जीक्यूट होगी। तो उसके लिए हम इसको जो है यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और डायरेक्टली इसको कीबोर्ड हिडन के अंदर जो है वो पेस्ट कर देते हैं। अब आपने कोडिंग के अंदर चेंजेस कौन सी करनी है, आपने जो वाई है आपका वो भी आपने यहाँ पे ज़ीरो करना है और जो विड्थ है वो सिंपली जो है वो जो आपकी व्यू की विड्थ है वो रहेगी, हाइट जो है वो सिंपल हाइट रहेगी। तो इस तरीके से आपने ये वाली जो है कोडिंग जो है वो करनी है ताकि व्यू जो है वो अपनी पोजीशन दोबारा से वही ले पाए जो पहले थी मूव करवाने से पहले। अब आपने यहाँ पे यूआई TextField delegates के अंदर दो जो मेथड्स हैं वो यहाँ पे इम्प्लीमेंट करने हैं। Did begin editing जब आप करें, जब भी आप किसी TextField को एडिट करने की कोशिश करते हैं तो एक्टिव TextField के अंदर उस पर्टिकुलर जो आपका TextField है उसकी रेफरेंस जो है वो जानी चाहिए। तो इस तरीके से हम उसकी रेफरेंस लेंगे। और अब आपने जो है TextField रिटर्न, जब भी आप रिटर्न की कीबोर्ड के ऊपर रिटर्न की को क्लिक करते हैं तब आपकी कौन सी कोडिंग एग्जीक्यूट होनी चाहिए। हमने TextField जो है आपका उसको जो है रिजाइन रिस्पॉन्डर जो है उसके थ्रू जो है आपने ताकि कीबोर्ड आपका जो है वो हाइड हो पाए, इस तरीके से कोडिंग करनी है। फ्रेंड्स Students, अब हमारी जो कोडिंग है वो हो चुकी है। आ, तो अब हम इसको जो है एक बार रन करके देखते हैं। मुझे पता है थोड़ा बहुत कंफ्यूजन जो है वो आपको रहेगी, मगर एक दो बार अब जब इस एग्जाम्पल को डेवलप करेंगे तब आप जान पाएंगे कि किस तरीके से आप ईज़िली जो है इसको मॉडिफाई करके और भी बढ़िया तरीके से इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो चलिए ऐप हमारी जो है वो बिल्ड हो चुकी है। अब देखते हैं क्या ये हमारी ऐप जो है वो प्रॉपरली वर्क कर पाती है। तो सबसे पहले यूज़र नेम पे मैं क्लिक करता हूँ तो आप देख पा रहे हैं जो यूज़र नेम है वो प्रॉपरली जो है वो विजिबल है, इसलिए हमारा जो व्यू है वो अपवर्ड की तरफ जो है मूवमेंट नहीं लिया उसने। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ हरिति। और अब मैं जैसे रिटर्न की के ऊपर क्लिक करूँगा आप देख पा रहे हैं जो कोडिंग है वो एग्जीक्यूट हुई है और हमारा जो रिस्पॉन्डर है वो यहाँ पे वर्क किया है और हमने उसको रिज़ाइन कर दिया है, इसलिए हमारा जो कीबोर्ड है वो हिडन हो चुका है। अब मैं जैसे ही पासवर्ड के ऊपर क्लिक करता हूँ तो आप देख पा रहे हैं जो मेरा मूवमेंट है वो यहाँ पे नहीं हुआ। तो इसको एक बार देख लेते हैं क्या प्रॉब्लम है। तो अब आपको करना क्या पड़ेगा, यहाँ पे फिर से चलते हैं और जो इसकी मूवमेंट है वो थोड़ी सी और आपको करनी पड़ेगी। तो उसके लिए यहाँ पे जो है आ, मैं 40 ले लेता हूँ और यहाँ पे जो उसका अपवर्ड का जो आ, वे है वो 20 कर दे फिफ्टी कर देता हूँ। अब मैं दोबारा से इसको रन करता हूँ। पैडिंग मैंने जो है वो ज़्यादा कर दी है, तो अब देखते हैं क्या ये प्रॉपरली वर्क कर पाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी भी ये जो है हिडन है, तो इसको करना क्या है, इसको और भी आप यहाँ पे 50 कर दें और यहाँ पे जो है आप 60 कर दें। चलिए इसके बाद रन करें एक बार फिर से। ऐसे वैल्यू जो है वो आप कम ज़्यादा जो है वो कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे पासवर्ड के ऊपर जैसे ही मैं क्लिक करूँगा, अभी भी ये हिडन है इसके पीछे, तो इसको मैं जो है वो 80 कर देता हूँ और इसको एक बार रन करते हैं। तो फ्रेंड्स Students, अब मैं जैसे ही पासवर्ड के ऊपर क्लिक करूँगा तो आप देख पा रहे हैं जो पासवर्ड मेरा है वो प्रॉपरली यहाँ पे विजिबल है। और इसको मैं जैसे ही रिटर्न करूँगा तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे भी जो है यूज़र नेम जो है यूज़र नेम पे जो है यहाँ पे इसको भी कर देते हैं। तो चलिए यहाँ पे जो मूवमेंट है वो प्रॉपरली हो रही है और जो फिर से दोबारा से व्यू जो है अपनी पोजीशन ले रहा है। तो फ्रेंड्स Students, इस तरीके से आप जो है कीबोर्ड को जो है वो उसकी विजिबिलिटी के अकॉर्डिंगली जो है व्यू को मूवमेंट ले सकते हैं, करवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स Students, अगर आपको आज की एग्जांपल के बारे में नॉलेज मिल चुकी है किस तरीके से आपने व्यू को अपवर्ड करना है कीबोर्ड Shown के साथ, और जैसे ही हाइड होता है कीबोर्ड आपका अपने जो व्यू है उसको फिर से अपनी पोजीशन पे लेके आना है, तो जल्दी से इस video को लाइक कीजिए। और अगर और भी वीडियोस हमारे चैनल के ऊपर आप इसी तरीके से देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thanks friends for watching our videos.